अरे कृष्णा तो गोपास्टमी की आप सब भक्तों को बहुत बहुत बदाई अभी गोपास्टमी आ रही है जिस दिन भगवान ने गायों को चराने की सेवा ली थी और माता यशोदा पहले कृष्ण चोटे-चोटे बचनों को चराने के लिए जाते थे तेकिन कृष्ण जब बड़े हो जाते हैं तो माता आग्रे करते हैं कि मुझे गाये चराने की सेवा दे जाए और माता उनको गाये चराने की सेवा देते हैं तो गोपास्टमी के दिन ही भगवान कृष्ण गायों को लेकर के जाते हैं और मा गायों की पूजा करवाते हैं और बोलते हैं कि लोग ये पादुका पहन करके जाओ जंगल में तो कृष्ण बोलते हैं कि नहीं ये पादुका पहन करके अगर आप हमें पादुका दे रही है तो हमारी गायों को भी पादुका दीजिए तो भगवान कृष्ण बोलते ह जब मेरी गाये बिना पादुका के जाएंगी तो हम भी बिना पादुका के जाएंगे तो उनका ये प्रेम देख करके माता गाये माता और ब्रज की गोपियां सब बहुत एहलादित होती है कि कृष्ण गाय माता से कितना प्रेम करते हैं कि माता गाय जब जूते पहनेगी पादुका पहनेगी तब ही हम पहनेगे और भगवा नंगे पैर ही गाय माता को सेवा करने जाते हैं ति लेकिन गाय माता ने जब देखा कि हमारे कृष्ण नंगे पैर आ रहे हैं तो नौ लाग गाय जब चलती थी, तो वो भूमी को सौफ्ट कर देती थी, जिससे कि उनके कृष्ण को किसी प्रकार की असुविदा न हो, तो ये है भक्त और भगवान का प्रेम, भक्त भगवान को सुख देना चाहते हैं, और भगवान अपने भगतों को सुख देना चाहत तो गुपास्टमी के दिन हम सब गाय माता का पूजा करते हैं, गाय को गुड़ खिलाते हैं, हरी घास खिलाते हैं, और गाय माता की सेवा करते हैं, वैसे तो भगवान के भक्तों के लिए नियमित ही गुपास्टमी है, उन्हें नियमित रोज गाय माता की सेवा करने चाहि बढ़नों से आधियात्मिक ज्यान के अभाव में आधियात्मिक चेत्ना के अभाव में नियमित गाय की सेवा नहीं कर पा रहे हैं। कम से कम गाय माता को प्रसन करने के लिए भगवान कृष्ण को प्रसन करने के लिए गोपाश्टमी के दिन गाय माता की सेवा करने चाहिए और भगवान कृष्ण का आशिरवाद लेना चाहिए माता गाय का आशिरवाद लेना चाहिए और गाय भगवान कृष्ण को बहुत प लोगों को विशेस आदर उसेवा देना चाहिए क्योंकि भगवान ने जगत से इन दोनों को special इस्थान दिया नमो ब्रहमन देवाये, गौ ब्रहमन हिताई चाथ, जगत हिताई, कृष्णाय, गुविंदाये नमो नमा तो भगवान कृष्ण जगत में दो लोगों को विशेष सम्मान देते हैं एक ब्राम्मर यानि वैश्णव जो भगवान के प्रती समर्पित है जो ब्रह्म को जानता है जो भगवान की सेवा करता है और एक गाय मता और गाय में भी वो गाय देसी गाय जो वास्तिविक्ता में गाय है जरसी गाय गाय नहीं है तो जरसी गाय एक होता है गाय जैसी एक होता है ब्राम्मर जैसा तो हमें जैसा नहीं, जो वास्तव में ब्रह्म को जानने वाला है, जो ब्रह्म की उपासना करने वाला है, प्रब्रह्म की सेवा करने वाला है, ऐसा ब्रह्मा, उसको हमें आदर रिस्पेक्ट करना चाहिए, उसका अश्रिवाद लेना चाहिए, उसकी सेवा करने चाहिए, इस सबको बहुत-बहुत बढ़ाई